नमस्कार विद्यार्थियों, study29 Academy के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा 8 सामाजिक विज्ञान, कक्षा 8 सामाजिक विज्ञान वार्षिक परीक्षा जो बोर्ड का एग्जाम है उसका मॉडल प्रश्न पत्र हल करेंगे, जिसका, जिस परीक्षा का नाम है प्रारंभिक शिक्षा पूर्णता प्रमाण पत्र परीक्षा। ये 8वीं बोर्ड की परीक्षा का नाम है। हम इस वीडियो में जो प्रश्न पत्र हल करेंगे वो सामाजिक विज्ञान का मॉडल प्रश्न पत्र है। तो ये प्रश्न पत्र आपके 2.5 घंटे का समय होगा और 80 नंबरों का ये प्रश्न पत्र होगा। निर्देशांक, निर्देशांक आपको जो पेपर आता है उसमें आपको सबसे पहले ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद उसमें दिए गए निर्देशों के अनुसार पेपर को हल करना है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है हमारा, भारत का अंतिम वायसराय था। तो भारत का अंतिम वायसराय कौन था? भारत का अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन था, जो बाद में भारत का प्रथम गवर्नर जनरल भी बना था, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल। दूसरा प्रश्न है, सर्वप्रथम भारत आने वाली पश्चिमी ताकत थी। तो इस प्रश्न में हमें बताना है कि पश्चिमी देशों से भारत में कौन सी जाति है या कौन से लोग हैं वो भारत में पहले आए थे। तो इसका उत्तर हो जाएगा पुर्तगाली। तीसरा प्रश्न है, शेरे मैसूर के नाम से जाना जाता है। तो शेरे मैसूर के नाम से टीपू सुल्तान को जाना जाता है, जो मैसूर के शासक थे। अगला प्रश्न है, राज्यसभा में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो राज्यसभा में कुल कितने सदस्य होते हैं वो इस प्रश्न के उत्तर में हमें बताना है। तो राज्यसभा में जो कुल सदस्य होते हैं वो 245 होते हैं। पांचवा प्रश्न, राजस्थान के जिस जिले में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक पाया जाता है वह है। तो राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है वो हमारे जयपुर जिले में पाया जाता है। छठा प्रश्न, महाराणा प्रताप हवाई अड्डा स्थित है। महाराणा प्रताप हवाई अड्डा है ये उदयपुर जिले में स्थित है, उदयपुर के डबोक में। उदयपुर के पास डबोक नामक जो स्थान है वहाँ पर उदयपुर में महाराणा प्रताप हवाई अड्डा स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम पारित किया। तो सूचना का जो अधिकार अधिनियम है वो अधिनियम कब पारित किया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 2005 में। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 में भारत सरकार ने पारित किया। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध संविधान के किस अनुच्छेद में घोषित किया गया वो हमें इस प्रश्न में बताना है। तो इसका उत्तर आ जाएगा अनुच्छेद 17 है, जिसमें अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध माना गया है। अगला है, 1857 में सबसे पहले विद्रोह कहाँ प्रारंभ हुआ? तो 1857 की क्रांति में सबसे पहले भारत में विद्रोह मेरठ से शुरू होता है। मंगल पांडे क्रांति की शुरुआत करते हैं। दसवां प्रश्न, कानून बनाने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो कानून बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका संसद की होती है। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति मिलकर संसद का निर्माण करते हैं और कानून बनाने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अब ग्यारहवां प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो राजस्थान का स्थापना दिवस 30 मार्च।
राजस्थान का स्थापना दिवस 30 मार्च को मनाया जाता है। ग्राम पंचायत का मुखिया सरपंच, सरपंच है वो ग्राम पंचायत का मुखिया होता है। धर्म को राज्य से अलग रखने की अवधारणा को धर्मनिरपेक्षता, धर्मनिरपेक्षता कहा जाता है। धर्म को राज्य से अलग रखने की जो अवधारणा है उसको धर्मनिरपेक्षता कहा जाता है। राजस्थान में सर्वाधिक लिंगानुपात, राजस्थान में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है डूंगरपुर। डूंगरपुर जिले में राजस्थान में सर्वाधिक लिंगानुपात है। भारत के चार महानगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एवं कोलकाता को जोड़ने वाले राजमार्ग को कहा जाता है। तो इस राजमार्ग को स्वर्णिम, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना कहा जाता है। भारत के चार महानगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई एवं कोलकाता को जोड़ने वाले राजमार्ग को स्वर्णिम चतुर्भुज योजना कहा जाता है। अब बारहवां प्रश्न है, हाँ या ना में उत्तर दीजिए। अगर कथन सही है तो उसमें हाँ उत्तर देना है और अगर कथन गलत है तो उसमें ना देना है। संयुक्त राजस्थान के राज्य प्रमुख भूपाल सिंह थे, तो इसका उत्तर हो जाएगा हाँ, यानी ये कथन है वो सत्य है। कुंभलगढ़ दुर्ग के कटारगढ़ में महाराणा प्रताप का जन्म हुआ, यह कथन भी सत्य है। कुंभलगढ़ दुर्ग के अंदर जो कटारगढ़ है, कटारगढ़ में महाराणा प्रताप का जन्म होता है। अगला है, हुरडा सम्मेलन 17 जुलाई 1834 को हुआ, तो यह कथन भी सत्य है। तो हुरडा नामक स्थान जो वर्तमान भीलवाड़ा जिले में स्थित है, यहाँ पर 17 जुलाई 1834 को सम्मेलन होता है, जिसमें मराठों की बढ़ती हुई शक्ति को रोकने के बारे में स्थानीय जो शासक हैं, इस शासकों ने इस सम्मेलन को बुलाया था। आदिवासियों का एक ही जनजातीय धर्म होता है, यह कथन गलत है, यानी ना, इसका उत्तर हो जाएगा ना। अगला है, अठारह सौ सत्तावन से गवर्नर जनरल को वायसराय कहा जाने लगा, यह कथन भी सत्य है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद भारत का शासन कंपनी के अधीन नहीं होकर सीधा इंग्लैंड की संसद या वहाँ के ताज के अधीन हो जाता है और गवर्नर जनरल की जगह उसको वायसराय कहा जाने लगता है। अगला प्रश्न तेरहवां, राजस्थान के किन्हीं चार कुटीर उद्योगों के नाम लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, राजस्थान के प्रमुख चार कुटीर उद्योग हैं हथकरघा उद्योग, अगरबत्ती उद्योग, चर्म उद्योग और मिट्टी के बर्तन निर्माण उद्योग। चौदहवां प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख केंद्र कौन कौन से थे? तो हमें भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जो प्रमुख केंद्र थे उनके बारे में बताना है। तो पहला जो केंद्र था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का वो मेरठ था, यहीं से क्रांति की शुरुआत होती है। दिल्ली, लखनऊ व कानपुर ये उस समय के अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख केंद्र थे।
अगला प्रश्न, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब व कहाँ घटित हुआ? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल 1919 को अमृतसर में हुआ था। ये जो स्थान है ये पंजाब राज्य में, वर्तमान में पंजाब राज्य में स्थित है। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल 1919 को अमृतसर में हुआ। सोलहवां प्रश्न है, घुमंतु किसानों की दो विशेषताएं बताइए। तो यहाँ पर हमें जो घुमंतु किसान होते हैं उनकी विशेषताएं बतानी है। तो पहली हो जाएगी, घुमंतु किसान मुख्य रूप से पूर्वोत्तर और मध्य भारत की पर्वतीय और जंगली पट्टी में ही रहते थे। तो ये घुमंतु किसान है, उनका रहने का स्थान है वो पूर्वोत्तर व मध्य भारत की जो पर्वतीय भाग है या जंगली जो पट्टी है वहाँ पर निवास करते थे। दूसरी विशेषता हो जाएगी, इन समुदायों की जिंदगी जंगलों में बेरोक टोक आवाजाही और फसल उगाने के लिए जमीन और जंगलों के इस्तेमाल पर आधारित थी। यानी जंगल का ये बिना रोक टोक है, किसी बिना रोक टोक से ये उपयोग करते थे। अब है सत्रहवां प्रश्न, महिला सशक्तिकरण के लिए चलाई जा रही दो योजनाओं के बारे में बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा महिला सशक्तिकरण संबंधी दो योजनाएं। तो महिला सशक्तिकरण की पहली योजना है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। इसका मुख्य उद्देश्य है बालिका शिक्षा और लड़कियों को बचाना। दूसरी प्रमुख योजना है मुख्यमंत्री राजश्री योजना। इसका उद्देश्य लड़कियों में शिक्षा एवं स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना। तो इसमें राज्य सरकार की ओर से वर्तमान में पचास हजार रुपये तक का अनुदान दिया जाता है। अगला प्रश्न है अठारहवां, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की, यह किस बात पर जोर देता था? तो अठारहवें प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। रामकृष्ण मिशन का नाम स्वामी विवेकानंद के गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम पर रखा गया। यह मिशन समाज सेवा और निस्वार्थ श्रम के जरिए मुक्ति के लक्ष्य पर जोर देता था। तो स्वामी विवेकानंद है वो रामकृष्ण मिशन की स्थापना करते हैं और इसका जो नामकरण है वो इनके गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम पर रखा गया है, के नाम पर रखा गया। और ये मिशन है वो समाज सेवा व निस्वार्थ श्रम के जरिए मुक्ति के लक्ष्य पर जोर देता था। अब उन्नीसवां प्रश्न है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के क्या कारण रहे थे, समझाइए। तो यहाँ पर हमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जो कारण है उनके बारे में बताना है। तो राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख कारण निम्नलिखित थे, जिसमें पहला है अंग्रेज राज्यों के आंतरिक शासन में हस्तक्षेप करने लगे और उन्होंने राजाओं की प्रभुसत्ता समाप्त कर उन्हें अपनी कृपा दृष्टि पर निर्भर बना दिया। अंग्रेज थे वो आंतरिक शासन यानी राजाओं का जो शासन था उस पर उसमें अपना हस्तक्षेप करने लगे थे और राजाओं की जो प्रभुसत्ता थी, राजाओं की जो शासन करने की जो शक्तियां थी वो समाप्त कर दी गई अंग्रेजों के द्वारा। इसके कारण ये जो स्थानीय शासक थे वो अंग्रेजों से नाराज हो गए। निसंतान राजाओं द्वारा गोद लेने संबंधी मामलों में अंग्रेजों के हस्तक्षेप से कंपनी सरकार के विरुद्ध राजाओं में असंतोष की भावना बलवती होती गई। राजस्थान में अंग्रेजों की धर्म प्रचार नीति, सामाजिक सुधार एवं आर्थिक नीतियों के कारण यहाँ की सामान्य जनता की भावना अंग्रेजों के विरुद्ध चरम पर थी। तो धार्मिक हस्तक्षेप के कारण भी अंग्रेजों के खिलाफ आम जनता में विद्रोह की भावना पैदा हो गई। अगला है, सामंत अपनी दुखद स्थिति का जिम्मेदार अंग्रेजों को ही मानते थे, अतः उनमें अंग्रेजों के प्रति रोष था। आम जनता और शासकों के अलावा सामंत भी अंग्रेजों के खिलाफ हो गए। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का तात्कालीन कारण एनफील्ड राइफलों में प्रयुक्त कारतूसों में गाय एवं सूअर की चर्बी का प्रयोग किया जाना था। तो तात्कालीन कारण एनफील्ड राइफलों में सूअर व गाय की चर्बी का उपयोग करना है उसको माना गया। इस प्रकार ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख कारण हो गए हैं। बीसवां प्रश्न है, अपराध की जांच करने में पुलिस की क्या भूमिका होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अपराध की जांच करने में पुलिस की भूमिका। अपराध की जांच करने में पुलिस की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। प्राथमिकी दर्ज होने के बाद पुलिस जांच के लिए गवाहों के बयान दर्ज करती है, यानी एफआईआर जब दर्ज हो जाती है, प्रथम सूचना रिपोर्ट, उसके बाद पुलिस है वो गवाहों के बयान दर्ज करती है, सबूतों को इकट्ठा करती है। इस जांच के आधार पर पुलिस अपनी राय बनाती है। अगर पुलिस को ऐसा लगता है कि सबूतों से आरोपी का दोष साबित होता दिखाई दे रहा है तो पुलिस अदालत में आरोप पत्र दाखिल कर देती है। अब इक्कीसवां प्रश्न, ऊर्जा अथवा शक्ति के परंपरागत स्रोतों का वर्णन कीजिए। यानी शक्ति या ऊर्जा के जो परंपरागत स्रोत हैं उनके बारे में हमें बताना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, ऊर्जा अथवा शक्ति संसाधनों के परंपरागत स्रोतों में वे स्रोत शामिल है जो प्राचीन समय से प्रयोग में लाए जा रहे हैं। परंपरागत स्रोत हम उन स्रोतों को कहेंगे जो पुराने समय में यानी प्राचीन समय से ही प्रयोग में लाए जा रहे हैं। ऊर्जा के प्रमुख परंपरागत स्रोत निम्न प्रकार हैं। तो पहला है ईंधन। ईंधन का उपयोग खाना पकाने अथवा उष्मा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में 50% से अधिक ऊर्जा ईंधन से ही प्राप्त होती है। इससे वायु प्रदूषण होता है, फिर भी यह ऊर्जा का मुख्य आधार है। तो वर्तमान में ग्रामीण इलाकों में आज भी 50% से ज़्यादा इस ईंधन का प्रयोग किया जाता है, इस परंपरागत स्रोत का उपयोग किया जाता है। दूसरा है कोयला। कोयला बहुतायत में पाया जाने वाला जीवाश्म ईंधन है। इसका प्रयोग घरेलू ईंधन उद्योगों, वाष्प इंजनों तथा विद्युत उत्पन्न करने में किया जाता है। विश्व में कोयला उत्पादक देशों में चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी, रूस, दक्षिण अफ्रीका और फ्रांस शामिल हैं। भारत में कोयला उत्पादन के क्षेत्र रानीगंज पश्चिमी बंगाल में तथा झरिया, धनबाद, बोकारो झारखंड में है। तो ये स्थान है वो भारत में कोयला उत्पादन करते हैं। अगला है पेट्रोलियम। पेट्रोलियम एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है। पेट्रोलियम के प्रक्रमण से हमें विभिन्न तरह के उत्पाद जैसे डीजल, पेट्रोल, मिट्टी का तेल जिसे हम केरोसिन भी कहते हैं, मोम, प्लास्टिक और स्नेहक प्राप्त होते हैं। पेट्रोलियम के मुख्य उत्पादक देश ईरान, इराक, सऊदी अरब और कतर हैं। भारत में मुख्य उत्पादक क्षेत्र असम में डिगबोई, मुंबई में बॉम्बे हाई तथा कृष्णा और गोदावरी नदियों के डेल्टा हैं। चौथा परंपरागत स्रोत है प्राकृतिक गैस। प्राकृतिक गैस पेट्रोलियम निक्षेपों के साथ पाई जाती है, यानी ये जो प्राकृतिक गैस मिलती है वो पेट्रोलियम पदार्थों के साथ ही पाई जाती है। इसका प्रयोग घरेलू और वाणिज्यिक ईंधनों के रूप में किया जाता है। रूस, नॉर्वे, यूके और नीदरलैंड प्राकृतिक गैस के प्रमुख उत्पादक है। भारत में जैसलमेर, कृष्णा, गोदावरी डेल्टा, त्रिपुरा और मुंबई के कुछ अपतटीय क्षेत्रों में प्राकृतिक गैस के भंडार हैं। जल विद्युत अगला परंपरागत स्रोत है जल विद्युत। बांधों से जल को ऊंचाई से गिराकर जल विद्युत का उत्पादन किया जाता है। विश्व की ऊर्जा का एक चौथाई हिस्सा जल विद्युत से उत्पन्न होता है। विश्व में जल विद्युत के अग्रणी उत्पादक देश पराग्वे, नॉर्वे, ब्राजील और चीन है। भारत में कुछ महत्वपूर्ण जल विद्युत केंद्र भाखड़ा नांगल, गांधी सागर, नागार्जुन सागर और दामोदर नदी घाटी परियोजनाएं हैं। तो इन स्थानों पर भारत में भी जल विद्युत उत्पादित की जाती है। अगला प्रश्न है, भूस्खलन किसे कहते हैं, इसे रोकने की विधियों के बारे में बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा भूस्खलन। सबसे पहले हम इसकी परिभाषा देखते हैं। सामान्य रूप से सेल, मलबा या ढाल से गिरने वाली मिट्टी के वृहत संचलन को भूस्खलन कहते हैं। यह भूकंप, बाढ़ तथा ज्वालामुखी के कारण होता है। भूस्खलन में सामान्यतः सेल यानी बड़े पत्थर, मलबा या ढाल, ढाल से नीचे गिरने वाली मिट्टी के वृद्ध संचलन को भूस्खलन कहते हैं। बड़ी मात्रा में अगर मलबा हो, सेल हो या मिट्टी गिरती हो कहीं ढाल में तो वो भूस्खलन कहलाती है। और इसका मुख्य कारण होता है भूकंप, बाढ़ या ज्वालामुखी। भूस्खलन रोकने की विधियाँ, तो अब हम देखते हैं भूस्खलन रोकने की विधियाँ कौन कौन सी है। पहली है भूस्खलन वाले स्थानों पर आवास निर्माण नहीं किया जाना चाहिए। दूसरा है भूमि को खिसकने से बचाने के लिए प्रतिधारी दीवार का निर्माण करना चाहिए। अगला है भूस्खलन वाले क्षेत्रों में वनस्पति आवरण में वृद्धि करना। सतही अपवाह तथा झरना प्रवाहों के साथ साथ भूस्खलन की गतिशीलता को नियंत्रित करने के लिए पृष्ठीय अपवाह नियंत्रण उपाय कार्यान्वित किए जाने चाहिए। अगला प्रश्न है स्वतंत्र न्यायपालिका को आप यहाँ पर आ जाएगा से, ये मिसप्रिंट हो गया है से। स्वतंत्र न्यायपालिका से आप क्या समझते हैं बताइए। उत्तर हो जाएगा स्वतंत्र न्यायपालिका से आशय यह है कि सरकार के अन्य अंग जैसे विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका के कार्य में बाधा नहीं डाल सकते। स्वतंत्र न्यायपालिका का मुख्य अर्थ यह होगा कि अगर सरकार के दूसरे उपक्रम हैं जैसे विधायिका है, कार्यपालिका, ये न्यायपालिका के जो काम है उनमें बाधा नहीं डाल सकते हैं। यह कार्यपालिका और व्यवस्थापिका के नियंत्रण से मुक्त होती है।
इसे अपने कार्य की शक्तियाँ सीधे संविधान से मिलती है, यानी न्यायपालिका को जो शक्तियाँ मिलती हैं वो सीधे भारतीय संविधान से प्राप्त होती हैं। साथ ही न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति तथा विमुक्ति, यानी न्यायाधीश को नियुक्त करना और उसे हटाना, विमुक्ति में भी सरकार की अन्य शाखाओं का कोई दखल नहीं होता है। अगला प्रश्न है, कर्तव्यों के बिना हमारे अधिकार खोखले हैं। भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को कौन-कौन से मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं, समझाइए। इसका उत्तर हो जाएगा, अधिकार और कर्तव्य एक दूसरे के पूरक हैं, दोनों एक सिक्के के दो पहलू हैं। जब हम अधिकारों की मांग करते हैं तो हमें अपने कर्तव्यों का पालन भी करना चाहिए, क्योंकि कर्तव्यों के बिना हमारे अधिकार खोखले हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर कोई व्यक्ति मौलिक अधिकारों की मांग करता है तो उससे पहले उसको कर्तव्यों का पालन करना बहुत ज़रूरी है। यानी ये दोनों चीज़ें हैं वो एक दूसरे की पूरक है, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अब हम देखते हैं भारतीय संविधान में उल्लिखित मौलिक अधिकार, जिसमें पहला है समानता का अधिकार। समानता के अधिकार से आशय है कि कानून की नज़र में सभी समान हैं, अर्थात सभी लोगों को देश का कानून बराबर सुरक्षा प्रदान करेगा। यानी भारत का राष्ट्रपति हो चाहे कोई आम नागरिक, तो कानून है वो सबके लिए बराबर लागू होगा। इस अधिकार में यह भी कहा गया है कि धर्म, जाति या लिंग के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता। सार्वजनिक स्थानों पर सभी को बराबर पहुंच का अधिकार होगा। रोजगार, रोजगार के मामले में राज्य किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकता, यद्यपि इसके कुछ अपवाद भी है। छुआछूत की प्रथा का उन्मूलन कर दिया गया है तथा राज्य कोई भेदभावजनक पदवियां प्रदान नहीं करेगा। यानी अगर कोई ऐसा पदवी दे रहा है जिससे भेदभाव होने की संभावना है तो ऐसी पदवी भी राज्य किसी को नहीं देगा। अगला मौलिक अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार। इस अधिकार के अंतर्गत अभिव्यक्ति और भाषण की स्वतंत्रता, सभा या संगठन बनाने की स्वतंत्रता, देश के किसी भाग में आने जाने और रहने तथा कोई भी व्यवसाय, पेशा या कारोबार करने का अधिकार शामिल है। तो स्वतंत्रता के अधिकार में आम व्यक्ति है वो अपनी अभिव्यक्ति व्यक्त कर सकता है या भाषण की स्वतंत्रता उसको प्रदान की गई है। तीसरा मौलिक अधिकार है शोषण के विरुद्ध अधिकार। संविधान में कहा गया है कि मानव व्यापार, मानव व्यापार, जबरिया श्रम और चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को मजदूरी पर रखना अपराध है। चौथा मौलिक अधिकार है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। सभी नागरिकों को पूरी धार्मिक स्वतंत्रता दी गई है। प्रत्येक व्यक्ति को अपनी इच्छा का धर्म अपनाने तथा शांतिपूर्वक उसका प्रचार प्रसार करने का अधिकार है। पांचवा मौलिक अधिकार है सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार। संविधान में कहा गया है कि धार्मिक या भाषाई सभी अल्पसंख्यक समुदाय अपनी संस्कृति की रक्षा और विकास के लिए अपने अपने शैक्षणिक संस्थान खोल सकते हैं। अब है छठा मौलिक अधिकार संवैधानिक उपचारों का अधिकार।
यदि किसी नागरिक को लगता है कि राज्य द्वारा उसके किसी मौलिक अधिकार का हुआ है तो इस अधिकार का सहारा लेकर वह अदालत में जा सकता है। तो इस प्रकार ये छह मौलिक अधिकार हो गए हैं। पच्चीसवां प्रश्न है, बंगाल विभाजन पर एक लेख लिखिए, यानी जो बंगाल का विभाजन हुआ था उसके बारे में आपको वर्णन करना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा बंगाल विभाजन। सन 1905 में तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया। उस वक्त बंगाल ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत था, यानी ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत बंगाल, जिसका 1905 में लॉर्ड कर्जन ने विभाजन कर दिया। बिहार और उड़ीसा के कुछ भाग भी उस समय बंगाल का हिस्सा थे। तो अब देखते हैं इस विभाजन का उद्देश्य क्या था। अंग्रेजों के अनुसार बंगाल विभाजन का उद्देश्य प्रशासनीय सुविधा था, परंतु इस प्रशासकीय सुविधा से केवल अंग्रेज अफसरों और व्यापारियों को ही फायदा होना था। इस विभाजन द्वारा सरकार ने गैर बंगाली इलाकों को अलग करने की बजाय उनके पूर्वी भागों को अलग करके असम में मिला दिया। इसके पीछे अंग्रेजों का मुख्य उद्देश्य बंगाली राजनेताओं के प्रभाव पर अंकुश लगाना और बंगाली जनता को बांटना था। अब है प्रतिरोध, यानी जो विभाजन हुआ उसका लोगों ने किस प्रकार प्रतिरोध किया। बंगाल के विभाजन से देश भर में गुस्से की लहर फैल गई। मध्य मार्गी और आमूल परिवर्तनवादी कांग्रेस के सभी धड़ों ने इसका विरोध किया। विशाल जनसभाओं का आयोजन किया गया और जुलूस निकाले गए। जन प्रतिरोध के नए नए रास्ते ढूंढे गए। इससे जो संघर्ष उपजा उसे स्वदेशी आंदोलन के नाम से जाना जाता है। अंग्रेजी कपड़े, शक्कर तथा अन्य विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार कर जगह जगह विदेशी कपड़ों की होलियां जलाई गई। अपने देश में बनी वस्तुओं के लिए जन जागरण किया गया। ये आंदोलन बंगाल में सबसे ताकतवर था, परंतु अन्य इलाकों में भी इसकी भारी अनुगूंज सुनाई दी। छब्बीसवां प्रश्न है, संसाधन संरक्षण की आवश्यकता को स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर होगा, संसाधन कई प्रकार के होते हैं, जिनमें से अधिकांश संसाधन ऐसे होते हैं जिनकी मात्रा सीमित होती है तथा जिन्हें पुनः पूरित होने में वर्षों लग जाते हैं। यदि विभिन्न संसाधनों का अत्यधिक तथा अनावश्यक प्रयोग किया जाएगा तो वे समाप्त हो जाएंगे तथा भावी पीढ़ी के सम्मुख अनेक समस्याएं उत्पन्न हो जाएगी। उदाहरण के लिए जल असीमित संसाधन प्रतीत होता है, किंतु कई जगह जल संकट उत्पन्न हो गया है। अतः संसाधनों का संरक्षण अति आवश्यक है। संसाधनों का संरक्षण बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो गया है वर्तमान समय में, क्योंकि अगर इनका सही ढंग से उपयोग नहीं किया गया तो आने वाली पीढ़ी के लिए इनकी उपलब्धता या तो कम हो जाएगी या समाप्त भी हो सकती है। अब अगला प्रश्न है सत्ताईसवां, भारत के मानचित्र में निम्न स्थानों को अंकित कीजिए। तो कुछ बिंदु दे रखे इनको हमें भारत के मानचित्र में अंकित करना है। पहला ऑप्शन है अरब सागर, तो अरब सागर है वो भारत के इस तरफ है, तो यहाँ हो जाएगा अरब सागर।
दूसरा है मुंबई। मुंबई भारत के इस जगह पे हो जाएगी, ये हो जाएगी मुंबई। अगला ऑप्शन है कोलकाता, कोलकाता। अगला है कर्क रेखा। कर्क रेखा के लिए नीचे एक मानचित्र दिया गया है, इसमें साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री की जो रेखा है ये, ये वाली रेखा ये कर्क रेखा कहलाती है। अब अगला ऑप्शन है गोवा। भारत का सबसे छोटा राज्य गोवा, यहाँ पर स्थित है ये गोवा। और राजस्थान, देश का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान, राजस्थान यहाँ पर स्थित है। इस प्रकार इस वीडियो में हमने मॉडल प्रश्न पत्र को हल किया। अगर आपको प्रश्नों को ध्यान से पढ़ना है, अगर प्रश्नों को ध्यान से पढ़ना है तो आप वीडियो को रोककर उन प्रश्नों को पढ़ सकते हैं या नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं, ताकि परीक्षा में इनका आप ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग कर सकते हैं।
वीडियो अगर उपयोगी लगा हो तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।